अगर आप तो ऐसे food products के बारे में आज हम आपको बताएंगे जो actually cholesterol को कम करते हैं food that we can eat to actually lower your cholesterol reduce high LDL levels increase low HDL levels तो bad cholesterol को कम करना good cholesterol को बढ़ाना ऐसे कोई foods हैं जी हाँ ऐसे कई foods की property हैं और क्या property हैं उसके बारे में बढ़िसक्स करेंगे तो अगर आपको cholesterol की problem है तो इन foods को अपने खाने पीने में डालिए आपको फायदा होगा नंबर वन food जो इसमें आता है वो आता है आपका oats जी हाँ oats है oats नबर वन इसका कोई नंबर नहीं लेंगे बट यह सारे list में है so oats एक ऐसे food है food products हैं जो के एक तरीके से high in fiber है जब एक high soluble fiber वाला food आप खाते हैं यहने उसके साथ में आप banana डाल सकते हैं उसमें strawberry जाल सकते हैं और इन से क्या होगा और oats में fruits plus you can eat some dahi with it probiotic हो जाता है so these are all good things और milk भी ले सकते हैं इसके साथ as usual oats में so oats with this is good nutrition good amount of complex carbs high in fiber इससे cholesterol levels कम होता है fast absorbing अगर आप carbs खाएंगे पराठे और आटे खाओगे तो उससे तो ज्यादा फाइदा इससे होगा फिल जैसे कोई गेहू नहीं खाना है तो आप खा सकते हैं बार्ली आप खा सकते हैं कोई भी whole grain राइट जो भी आप रागी बार्ली यह सब में क्या होता है तोड़ा दीदार कोंप्लेक्स काब तो यह धीरे धीरे डायजेस्ट होती हैं मोटापा कम करती हैं कोलेस्ट्रॉल कम कर ती फिर ट्यार नट्स इस तो तरह आपके नट्स हैं जितने भी आपके जो ड्राइफ रूट्स हैं वह बहुत अच्छे हैं वह आपने खाना चाहिए एक कम से कम अच्छा सॉलीबल फाइबर रिच फूड है उसके बाद वेजिटेबल ऑईल साप लीजिए इंस्टेड ऑफ शाचुरेटेड ऑईल की जगह आप कैनूला ऑईल मस्टर्ड ऑईल या राइस ब्रान ऑईल इनको यूज़ करना शुरू करें फिर आपने क्या करना है फूड यह बहुत जरूरी आपल ग्रेप स्ट्रॉबरी एंड सिट्रस फ्रूट इस रिच इन पेक्टिन इस इस टाइप ऑफ सॉलीबल फाइबर जो भी लोगर करता है आपका एच ल्डियल लेवल लेवल कम करेंगे फ्रूट तो भेर सारे फ्रूट खाने आपने और बहुत सारा कहाना है आपने salad salad भी भहुत सारा खाना बहुत जरूरी है उसके अलावा आपको 45 फूड़ खा सकते हैं विच स्टिरॉल प्लांट के गम से बनते हैं प्लांट गम से जिसमें भी कोलेस्ट्रॉल के एब्सॉप को खाने से वो एब्सॉप कर लेते हैं तो वो खाने को विसकली उसका एब्सॉप्शन रोकते हैं that is a good thing soy products लेना है soy product soya bean again उससे बना हुआ food tofu soya milk यह भी एक अच्छा high protein और इसमें एक अच्छा तरीका है cholesterol कम करने का जिसमें के एक normal मात्रा में भी अगर आप लेंगे 25 ग्राम 50 ग्राम तो बहुत अच्छा रहेगा फिर fatty fishes आप खाएं fatty fishes में omega 3 होता है omega 3 LDL levels cholesterol levels को कम करता है और cholesterol levels में बहुत फाइदा करता है इसमें आमने जैसे हमेशा बताया है fatty fishes में omega 3 में EPA और DHA आपको देखना है अगर कोई supplement ले रहे हैं omega 3 का तो उसमें भी EPA और DHA की मात्रा जादा होनी चाहिए सबसे जरूरी aspect उसका यह है omega 3 omega 6 अगर हो है तो omega 3 omega 6 का आपके पूरे body पूरे body के अंदर ratio 1 is to 2 होना चाहिए 1 omega 3 है तो 2 omega 6 तक रह सकता है उसके बाद उसके बाद आप अलग से supplements ले सकते हैं soluble fiber supplements आते हैं जैसे के subgol, asylum यह सारे आपको अगें यह भी मदद करते हैं cholesterol कम करने में so ultimately healthy diet आपको रखनी है high fiber diet रखनी है पानी खूब सारा पीना है आप healthy protein खा सकते हो healthy fat खा सकते हो आप enjoy कर सकते हो life मना नहीं है आपको exercise a lot and lot of vegetables ऐसा research में भी पागया है salad अगर आप 10 kg या अपने वजन के 10 times less करके अगर 70 kg वजन है तो आप 700 g और 60 kg वजन है तो 600 g अगर ऐसा 10 times करके अगर 50 kg वजन है यह जैसे 100 kg वजन है तो 1 kg आपने salad रोज खाएंगे आपको cholesterol भी कम होगा वजन भी कम होगा diabetes भी कम होगी sugar भी कम होगी तो yes it is true कम होगी does not mean eradicate हो जाएगी you might need medicines also तो याद रखें अपनी बिमारियों को monitor करना ना चोड़ें मगर डाइट बहुत अच्छी जीज़ होती है डाइट हमेशा करनी है प्रोटीन का ख्याल रखना है इंडिया के अंदर वैसे ही maximum people are very much less in protein आज तो आज कल में ही 2-3 phone आये है मुझे कि वो सिर्फ vegetable सिर्फ vegetable सिर्फ fruits वाली डाइट ले रहे थे और पूरे के पूरे के पूरे के पूरे बंस पूरे के पूरे थाई मसल सारे सिकुड गए हैं और उसके चलते लिटरली उनको दर्द होने लगा बैठने में so that is a very very you know bad situation which you don't want to be in उनका वज़न मात्र 56 kg है लेकिन फिर भी पेट है so क्यों क्यों क्योंकि उनकी मसल सारी कम होगी और फैट वैसे का वैसे है you need your muscles you need exercise you need high protein diet याद रखिए vegetable fruits भी जरूर खाने है high protein diet भी जरूर खाना है so इसी लिए इस topic पर हमको बात करनी थी बहुत famous famous diets हैं दुनिया में जो बताते हैं आपको सिर्फ fruits लो सिर्फ vegetable लो लेकिन वो एक complete diet नहीं है पर उसमें बात आती है कि भी आप दूसरे चीज़े भी खा सकते हो आप सोया भी खा सकते हो लेकिन कितने लोग खाते हैं आपको literally हर एक meal में हर एक food जब भी आप खाना खाते हो उसमें 20 से 30 20 या 30 अगर 10 अगर 10 या 20 अगर female है ग्राम protein का food होना चीए proper protein अगर आप 20 ग्राम 30 ग्राम protein हो तो मतलब आपको 60 ग्राम सोया खाना पड़ेगा आपको उसके लिए 500 ml दूद पीना पड़ेगा आपको उसके लिए 1.5 kg दाल खानी होगी so it's a huge thing एक किलो डेड़ किलो दाल नहीं खा सकते आप एक मातर प्रोटीन लेने के लिए तो प्रोटीन पूरा करना इतना आसान नहीं है तो याद रखिए प्रोटीन पे concentrate करें 100 ग्राम दाल में किसी भी दाल में एप्रोक्सिमेट 14 से 18 ग्राम protein है बस दाल में 100 ग्राम दाल 14 ग्राम ब्लार में 18 ग्राम protein है तो आपको 200 ग्राम दाल खानी पड़ेगी 200 ग्राम कच्ची दाल को पका के फिर खाना पड़ेगा एक बार में तब जाके एक बार का protein protein requirement पूरा होगा सोचे फिर रोटी कहा है रोटी में सिर्फ 7 ग्राम 6-7 ग्राम प्रोटीन बस तो 100 ग्राम रोटी आटा 100 ग्राम आटे का कितनी सारी रोटीया बन जाएगा उतनी सारी रोटीया खाके बें सिर्फ 7 ग्राम प्रोटीन मिलेगी और आपको प्रोटीन चाहिए था 20-30 ग्राम 20 ग्राम मान लो चलो एक बार वे तो डटेज हाओ प्रोटीन पूरा नहीं हो पाता काफी लोगों का सोचके भी एक सिर्फ एक हाई प्रोटीन डाल खाली चनक खाली इसका मतलब यह नहीं कि प्रोटीन पूर प्रोटीन चाहिए थोड़ा साइट्रेक हो गए डाइटरी फाइबर बहुत जरूरी है एक्ससाइज भी बहुत जरूरी है कोलेस्ट्रॉल का यूज होता है याद रखिए स्टेरोइड बनाने में तो अगर आपके बोडी में यूज होगा इस्तमाल होगा जरूरत होगी त स्टेरोट बंद अगर आपके बोड़ी में जरूत ही नहीं है तो स्टेरोट क्यों बनेंगी तो आप केसे कोलेस्टरॉलì कोलेस्टर्ल गूमता रहेगा जमा होगा कथा होगा कुछ奇ण नहों it's not cholesterol use your cholesterol to make steroids use your legs your legs your big big muscles are the biggest muscles of the body and they have the most power and use them to exercise squat right अगर आपकी उमर जादा होगे नहीं कर सकते हैं तो बेड़ पे लिटे लिटे एक्साइज करें पहर उपर करके cycling करें whatever you are able to do that but exercise a lot of fiber a lot of fruits a lot of vegetables and healthy diet is very very important and completing your proteins is important thank you so much I hope this video was helpful अगर आपको कोई भी सवाल है cholesterol के बारे में किसी भी topic के बारे में तो आप मेरे नाम डाल के ढूंद सकते हैं doctor education by whatever the topic is topic by doctor education आप search मारेंगे तो आपको मिल जाना चाहिए यह वीडियो और अगर नहीं मिला है तो आप comment section में request कर दीजिए हम कोशिश करेंगे जल्द से जल्द उसके ऊपर वीडियो बनाने की thank you so much stay connected and stay healthy